पुराने मगध राज्य में एक बहुत धन्मान सेट रह करता था। उसके पास बहुत धन्दौलत थी। एक दिन उसने हिसाब लगाया तो पाया कि उसके पास जितनी भी दौलत है ये तो केवल उसके बच्चों तक के लिए ही पर्याप्त होगी। वह सोच में पढ़ गया कि उसके बच्चों के बच्चे और फिर उनके बाद आने वाली पिर्यों के लिए धन की वेवस्था कैसे होगी। धन की अभाव में तो उनका जीवन बहुत मुस्किल हो जाएगा। इसी बात के बारे में सोच सोच कर वह बहुत चिंतित रहने लगा। लेकिन उन्ही दिनों तथाकत गौतम बुद्ध मगद राज में पधारे हुए थे। तभी उसे किसी ने बताया कि तुम गौतम बुद्ध की सरण में जाओ वो तुम्हारी चिंताओं का समधान अवस्य कर देंगे। वह इंसान गौतम बुद्ध के पास जाता है और कहता है बुद्ध मैं चाहता हूँ कि मेरे पास इतना धन हो कि मेरे बच्चे उनके बाद उनके बच्चे और फिर उनके बच्चे इसी तरह से अगली कई पीडियां भी अगर मेरे धन का उपयोग करती रहे तो मेरा धन यह सुन वे सेठ बहुत खुस हो गया और तुरंत ही एक दिन के खाने की समगरी से भरा थैला लेकर नगर की बाहर वाली कुटिया में पहुँच गया वह जैसे ही कुटिया के अंदर गया तो उसने देखा कि कुटिया के अंदर एक बुढ़ी सास और उसकी जवान बहु है तुम्हारे परिवार के लिए एक दिन के खाने का रासन लेकर आया हूँ इसे रख लो यह सुन बहु ने मना करते हुए कहा लेकिन हमारे पास आज के खाने की व्यवस्था है सेठ ने कहा तो इससे कल के खाने की व्यवस्था हो जाएगी उस औरत ने कहा माफ करें लेकिन हम अगले दिन के लिए भी इकठा करके नहीं रखते हम रोज के खाने की विवस्था रोज ही करते हैं यहसुन उस सेट ने सोचा एक ये लोग हैं जो अपने कल के लिए भी इकठा नहीं करते और एक मैं हूँ जो अपने आने वाली कई बीडियों के लिए धन इकठा करने की चिं और बोला तथागत आप जो मुझे समझाना चाहते थे अम मैं वह समझ चुका हूँ लेकिन क्या आप मुझे थोड़ा बिस्तार से बताएंगे कि चिंता होती क्या है या कैसे पैदा होती है और इसका निवारन क्या है गौतम बुध ने कहा कल के लिए किये जाने वाले चिंता हमारे कल को बदले या ना बदले लेकिन वो हमारी आज की खुशी जरूर छीन लेती है चिंता एक ऐसी मानसिक बिमारी है जो हमारे जीवन से हर तरह की खुशी छीन लेती है और इसे निरस बना देती है असल में चिंता का कोई वास्तिवी कस्तित नहीं होता चिंता एक ऐसा चिंता है गौतम बुद्ध ने आगे कहा जरा एक बार गहराई से सोच कर देखो कि जिन चीजों में तुम्हारा बिलकुल भी नियंतर नहीं जिने तुम चाह कर भी नहीं बदल सकते अगर उन चीजों के बारे में तुम पूरा दिन ना भी सोचो तो क्या विगड़ जाएगा यह सुन उस इंसान ने कहा बुद्ध तो क्या आपके कहने का अर्थ ये है कि हम किसी भी चीज या घटना के बारे में सोचना ही छोड़ देए बुद्ध ने कहा जीवन में जो भी समस्या आई है या फिर आने वाली है उसके बारे में बिचार करके उसका समधान निकालना य इसी एक बिचार में अटक कर रह जाता है, उसी एक चीज या घटना के बारे में पूरे दिन सोचता रहता है, बस उसी चीज में ठहर कर रह जाता है, तो ऐसा बिचार हमारे जीवन से सारी खुसी, सारा चैन, सारा आनंद छीन लेता है। ला सकते हो, लेकिन अगर उस चीज या घटना के बारे में तुम बार बार सोचना छोड़ दोगे, तो कुछ भी नहीं बिगड़ने बाला, तो क्यूं सोचते रहते हो, एक ही बात के बारे में, क्यूं अपनी हर खुसी और जीवन के सांती को अपने ही हाथों उजाड रहे हो, लोग भविस्ति की जिन घटनाओं के बारे में सोच सोच कर परिसान होते रहते हैं, उनमें से ज़्यादा तर घटनाएं तो उनके जीवन में कभी घटती ही नहीं, चिंता करने से तुम्हारी आने वाली समस्याओं का समधान नहीं होने बाला, लेकिन तुम्हारा आज का जरूर चला जाएगा, तुम्हें एक बात का उनभव करना कि चिंता से भरा एक घंटा तुम्हें पूरे दिन की मेहनत से भी ज़्यादा ठका देता है, असल में जब कोई अपनी घटना वास्तिविक जीवन में घटवी जाती है, तो वो हमें उतना दुख नहीं देती, जि के सबसे बेस्ट बुक एक बार जरूर पढ़नी चाहिए, जिसका नाम है How to Stop Burying and Start Living, यानि चिंता छोड़ो, सुख से जीओ, मैंने खुद इस किताब को दो बार पढ़ रखा है, ये एक बहुती सांदार और best seller book है, अगर आपके पास इस किताब को पढ़ने का टाइम नहीं हैं, तो आप हिंदी में इस पूरी किताब को सुन भी सकते हैं, कुक्को FM एप पर, कुक्को FM के बारे में बताऊं, तो यह इंडिया का one of the best audio book platform है, जहां पर आप एक बुक से भी कमकी कीमत पे करके, पूरे एक साल तक, अलग-अलग फिल्ड की हजारों किताबों को audio form में वो भी अपनी मन पसंद language में, आम तोर पर इस प्रेटफॉर्म के एक साल का सब्सक्रिप्शन पढ़ता है, 399 रुपीज का, लेकिन अभी कुक्को FM पर एक सेट चल रही है, जिसकी बज़े से, आप सब को इसके एक साल का सब्सक्रिप्शन पढ़ेगा, सिर्फ 199 रुपीज में, अगर आप यूज करते हैं कूपन कोड सुनो 50, लेकिन याद रहे, यह कूपन कोड 31 में राद 12 बज़े तक ही valid है, इसलिए देर ना करें, और ओफर का फायदा उठाएं, अगर आप इस एप को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो एप के लिंक डिस्क्रिप्शन और फर् अगर आज हमारे मन में कोई इक्षा है और वो पूरी नहीं होती, तो मन भविष्य की योजनाई बनाने लग जाता है, भविष्य में सारी इक्षाएं पूरी होंगी, ऐसा सोचने लगता है, लेकिन जीवन, जीवन ना तो भविष्य में हैं और नहीं अतीद में, जीवन त समय की योजनाई बनाते रहते हैं और हमारा जीवन बीत जाता है। सिर्फ एक सत्य अगर हम अपने अंदर उतार लें कि ना हम बीते हिवे कल को बदल सकते हैं और ना ही हम आने बाले भविस्य को देख सकते हैं। हम तो केबल पूरे धैर्य और साहस के साथ भविस्य का स्वागत कर सकते हैं, उसे स्विकार कर सकते हैं, तो क्या ऐसा करने से हमारे जीवन का हर छण जीवन से नहीं भर जाएगा। सेठ ने कहा, बुद्ध बात तो आप ठीके कह रहे हैं, लेकिन कितनी भी कोशिस कर लो, चिंता तो होती ही है, जादा नहीं तो घर परिवार की चिंता तो रहती ही है, बुद्ध ने कहा, चिंता होना तो स्वाभाविक है, लेकिन उस चिंता को चिंतन में बदलना हमारा काम है चलो तुम्हें एक बात इसमर्ण कराता हूँ जो तुम पहले से ही जानते हो तुम्हारे आने से पहले भी ये संसार था, ये समाज था, परिवार था और जब तुम इस दुनिया से चले जाओगे तब भी ये सब कुछ रहेंगे तुम्हारे आने और जाने से इसमें कुछ जादा बदलाव नहीं आया वैसे भी तुम्हारे आने से पूर्व और जाने के बाद का समय तुम्हारे हाथ में है ही नहीं तुम्हारे हाथ में हैं केवल और केवल वो समय जिसे तुम अभी जी रहे हो वो समय जिसमें मैं अभी तुमसे बात कर रहा हूं तुम मुझे सुन रहे हो बस यही तुम्हारे हाथ में है और हर बार तुम्हारे हाथ में बस इतना छोटा सा ही एक पल आता है और फिर वो हमेशा के लिए कायब हो जाता है तो तुम इस पल का क्या करोगे चिंता करके से बरबात करोगे मैं तो यही कहूँगा कि हर इंसान को चिंतन करना चाहिए चिंतन करना चाहिए इस बात का कि कैसे इस समय का अधिक से अधिक उप्योग किया जा सकता है कैसे अधिक से अधिक महानिकार्य हम कर सके कैसे हम समय आनंद बाढ़ सके ध्यान रखना कि चिंता इंसान को उसकी चिता तक ले जाती है और चिंतन उसके मन को कुंदन मना देता है सेथ ने कहा बुद्ध मैं आपकी बात समझ गया कि हमें जीवन को ज़्यादा गंभीरता से ना लेकर इसे पूरी उर्जा और आनंद के साथ बरतमान में जीने की कोशिस करनी चाहिए सेथ ने आगे प्रश्न किया लेकिन बुद्ध अगर कोई इंसान चिंता से घिर चुका है तो वो इससे बाहर कैसे आए गौतम बुद्ध ने कहा क्या तुम कभी किसी बड़ी सुरंग से बाहर निकले हो कितना भयाना कंधकार होता है सुरंग के अंदर हमेशा ही यह डर लगा रहता है कि अगर इसके अंदर फस गए तो क्या होगा कैसे निकलेंगे सुरंग से लेकिन अगर ध्यान से देखें तो सुरंग चाहे कितनी ही बड़ी क्यों न हो सुरंग के दूसरे किनारे पर हमेशा प्रकास ही होता है और उस प्रकास तक वही पहुँच पाता है जो उस पूरी सुरंग को पार करके सुरंग के दूसरे दौर तक पहुँचता है और ठीक इसी प्रकार हमारे जीवन में कई बार हम लोग खुद को निरासा और चिंता की काली सुरंग में फसा पाते हैं जहां से बाहर जाने का रास्ता नजर नहीं आता और ऐसा लगने लगता है कि ये जीवन ऐसे ही समाप्थ हो जाएगा लेकिन ऐसी प्रिस्थिती में ठीक उस सुरंग की भाती इस निरासा और चिंता को समाप्थ करने वाला आसा का प्रकास उसे ही मिलता है जो निरंतर आगे बढ़ता रहता है जो लगातार प्रयात्न करता रहता है इसलिए अगर तुम्हारे जीवन में कभी भी उदासी और चिंता का पल आए तो रुकना मत बस लगातार प्रयास करते रहना तुम्हें सभलता अवश्य मिलेगी अब तक सेड़ गौतम बुद्ध की बातें समझ चुका था उसने बुद्ध का धनवात किया और वहां से चला गया लेकिन उससे पहले दोस्त हूं कि मैं इस वीडियो के समाप्त करूँ मैं आपके साथ पांच ऐसे प्रैक्टिकल टिप सेयर करना चाहता हूं जिनका इत्सिमाल करके आप अपने लाइफ में आने वाली बहुत से चिंताओं और परिसानियों को काफी हद तक कम कर सकते हैं तो जो पहली सीख है वो ये है कि जीवन को ज़्यादा गंभीरता से लेना छोड़ दे कि ये हो गया तो क्या होगा वो हो गया तो क्या होगा कुछ भी नहीं होगा अगर कुछ हो भी गया तो आप उस परिस्तिती के अनुसार कोई न कोई रास्ता निकाल ही लोगी इस प्रत्वी को ब्रमांड में बने हुए साधी चार सो करोड बर्ष पूरे हो चुके हैं और अगर आप और मुझ जैसा कोई भी इंसान सौ साल चिंता करके चला भी जाता है तो इसमें इस ब्रमांड का कुछ भी नहीं बिगड़ने वाला इसलिए हर रोज खुद से ये बोलिए कि मुझे सिर्फ जिन्दा नहीं रहना बलकि जीना भी है दूसरी सीख ये है कि हर छोड़ी छोड़ी बात के लिए चिंता करना छोड़ दें जैसे ट्रैफिक में फंसने की चिंता कोई छोटा मोटा पैसे का लौस हो गया उसकी चिंता आज ठंडा खाना खाना पड़ेगा इसकी चिंता और ना जाने ऐसी कितनी फिजूल की चिंताएं हम अपने मन मस्तिक्स में लेकर ढोते रहते हैं जरा एक बार सोच के देखिए कि जिस दिन आप अपनी आखरी सांसे गिन रहे होंगे क्या तब भी ये सारी परिसानिया आपको उतनी ही बड़ी लगेंगी जितनी आज लग रही हैं नहीं ना तब उस दिन ये सारी परिसानिया जो कि आज आपको पहार जैसी लग रही हैं एक छोटे से रेत के कण से भी छोटी लगेंगी इसलिए हर छोटी बात के लिए चिंता करना छोड़ दें तीसरी सीख ये बात हमेशा याद रखें कि जीवन बहुत छोटा है आप आज, अभी और इसी पल भी मर सकते हैं हम हर बात के चिंता इसलिए भी करते हैं क्योंकि हमें लगता है कि अभी हमारे पास बहुत समय है हम बहुत सालों तक जिंदा रहेंगे मरते तो दूसरे लोग हैं मैं तो जीवित रहूंगा इसलिए लगातार खुद को याद दिलाते रहिए कि ज्यादा चिंता करने से कोई मतलब नहीं हो सकता है कि आज का दिन मेरा आखरी दिन हो चौथी बात आप ये सुईकार कर लें कि इस दुनिया में कोई भी परफेक्ट नहीं होता सबसे गल्तियां होती है इसलिए लोगों को माफ करना सीखे इस दुनिया में इस्वर ने जो भी बनाया है सब बहुत खुबसूरत है अगर हम उसमें अच्छा ही नहीं देख पा रहे तो इसका मतलब ये नहीं कि वो चीजें खराब हैं बलकि इसका मतलब ये है कि अभी तक हम इतने मैच्चूर नहीं हुए कि हम उस चीज में अच्छा ही देख सकें और पांचमी बात लोगों की मदद करिये बिना उन्हें बताए जब हम बिना किसी पर हैसान चड़ाए बस ऐसे ही उसकी मदद करते हैं तो हमें अंदर से एक गजब की सांती और सुकून का अनुभा होता है जो हमें ताकत देता है किसी भी बुरी परिस्तिती से लड़कर उससे बाहर निकलने में दोस्तों हमें अपने जीबन में चीजों को लेट गो करने करिट्योड डेवलप करना चाहिए कि कोई बात नहीं जो होगा देखा जाएगा कोई बात नहीं जो हो चुका उसमें मेरा कंट्रोल नहीं था अब जो होगा उसे मैं बहतर बनाऊंगा जीबन में सबसे जादा माइने रखती है हमारी खुसी और हम तब ही खुस रहेंगे जब हमारे दिल और दिमाग में चिंताओं का बोज नहीं हो इसलिए जिंता छोड़ें सुकसे जीए